दोस्तों, ये है मेरे पास यहाँ पे Google का Pixel 9a स्मार्टफोन। एक बात बता देना चाहूंगा कि अक्सर हम मोबाइल फोन्स में एआई की बात करते हैं, लेकिन पिक्सल एक इकलौते ऐसे फोन की कैटेगरी में आता है जो लिटरली एआई पे काम करता है। और हाँ, इसके अंदर आप ऑन डिवाइस एआई भी रन कर सकते हैं, सारी की सारी चीजें क्लाउड में करने की जरूरत नहीं पड़ती। और एक काफी अच्छा एग्जाम्पल बनाता है कि कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मोबाइल फोन्स के अंदर एक्चुअली में इंटीग्रेट होती है, क्योंकि यहाँ पे वो चीज गिमिक तो नहीं है। लेकिन इसके साथ ही बात करें ओवरऑल यहाँ पे प्रोडक्ट कैसे, क्या चीजें देखने को मिल रही है, इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यार इस फोन के डिस्प्ले की। डिस्प्ले जो मिलता है वो थोड़ा कॉम्पैक्ट है और जिन लोगों को कॉम्पैक्ट फोन पसंद है उसको ये चीज काफी पसंद आएगी। जैसे 6.3 इंच का डिस्प्ले है, ब्राइट है, एचडीआर डिस्प्ले है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। इवन जो पीक ब्राइटनेस होगी वो होगी 2700 निट्स की। हालांकि एक कमी लगती है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 दे रहा है और जो बेजल्स है वो लिटरली थोड़ी सी बड़ी यहाँ पे लगती है। सिर्फ यही एक नेगेटिव चीज है इसके डिस्प्ले के साथ। एल्स जो डिस्प्ले के अंदर जो क्वालिटी वगैरह मिलती है वो भी काफी सही है और जो बिल्ट इन फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो भी काफी सही तरीके से काम करता है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको Google का Tensor G4 chipset देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको ऑन डिवाइस एआई कैपेबिलिटीज भी देखने को मिलती है। और एक बात है इसके अंदर कि यहाँ पे आपको एट जीबी की रैम है, टू फिफ्टी सिक्स जीबी का यूएफएस 3.1 स्टोरेज है और ये फोन जो है वो Gemini Nano को सपोर्ट करता है। यहाँ पे कैमरास के अंदर आपको 48MP का मेन कैमरा मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको सैमसंग का जी एन एट सेंसर है और 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है। और ऑब्वियसली Google पिक्सल अपनी Images के लिए बहुत अच्छे तरीके से जाना जाता है और ये कुछ इमेज सैंपल है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके साथ ही 13 एमपी का कैमरा भी देखने को मिलता है जो सेल्फी के लिए यहाँ पे काम में आता है। इसके साथ ही एंड्रॉइड 15 है 7 ईयर के सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ। इसके साथ ही यहाँ पर देखा तो रियर कैमरा से फोर के सिक्सटी एफपीएस में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, सेल्फी में फोर के थर्टी एफपीएस में वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पे पॉसिबल है। इसके साथ ही यहाँ पर IP68 की डस्ट एंड वाटर रेसिस्टेंस है। यहाँ पे आपको स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं। देखा जाए तो 8.9 एम एम की थिकनेस है, चारों तरफ आपको मेटालिक फ्रेम देखने को मिलती है और यहाँ पर पीछे की तरफ आपको पॉलीकार्बोनेट या फिर मैं कहूँ एक प्लास्टिक बैग देखने को मिलता है। इसके अंदर battery बहुत अच्छी मिलती है, कॉम्पैक्ट साइज के हिसाब से 5100 mAh की battery बहुत सही है। और हाँ, battery लाइफ इस फोन का बहुत ही एक अच्छा प्लस पॉइंट है। अगर आप हाई battery वाला फोन लेना चाहते हैं इस सेगमेंट में तो इसके ऊपर आप एक नजर डाल सकते हैं। इसके साथ ही जो सुपर हाई स्पीड की फास्ट चार्जिंग होती है उसे यहाँ पे इतना सपोर्ट नहीं करता। और हाँ, डब्बे के अंदर भी आपको कोई भी चार्जर देखने को नहीं मिलता। और एक बात बता सकता हूँ, इसके अंदर आपको wireless charging का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। लेकिन इसके साथ ही बात करें तो फोन के अंदर ऐसा क्या खास है। सबसे पहले तो इन्होंने मैक्रो फोकस को इंप्लीमेंट किया, जिसके अंदर आप मेन कैमरा से मैक्रो फोटोग्राफी कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर मैं एआई वाले फीचर्स में काम कर रहे हैं, जैसे पिक्सल 9 में इन्होंने एडमी जैसे फीचर्स को इंट्रोड्यूस किया था, वो फीचर भी यहाँ पे काम करता है। ध्यान है कि अगर कमरे में 3 लोग हैं और तीनों को इकट्ठी फोटोग्राफी नहीं तो 2 लोग पहले फोटोग्राफ लेंगे, फिर एक आदमी जाके अकेले लेगा और उसके बाद मोबाइल फोन एआई का काम करके एक ऐसी इमेज बना देगा जिसमें तीनों लोग साथ में यहाँ पर होते हैं। ये काम Pixel 9a में बहुत अच्छे तरीके से किया जा सकता है। इसके साथ ही बेस्ट टेक वाला फीचर मेरे को काफी इंटरेस्टिंग लगा। कई बार हमारे फेशियल एक्सप्रेशन उस हिसाब से सही नहीं होते जब हम ग्रुप फोटो ले रहे होते हैं। मल्टीपल फेस एक्सप्रेशन में से चूज कर सकते हैं जो आपने यहाँ पे फोन के साथ बनाए थे और उस हिसाब से आपके फेस को यहाँ पे रिप्लेस कर देगा। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग फीचर है। इसके साथ ही यहाँ पे अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पे करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑडियो मैजिक इरेजर बहुत अच्छा है, जिसका मतलब ये कि आप यहाँ पे स्पीकर्स को सिलेक्ट कर सकते हैं और अपनी जो विंड नॉइस, जो बाहर की जो नॉइस आती है उसे यहाँ पे दबा सकते हैं और एक हाई क्वालिटी का ऑडियो ले सकते हैं मोबाइल फोन में वीडियो बनाते समय। यानी कि वीडियो बनाने के बाद भी आप उसके अंदर से हाई क्वालिटी का ऑडियो निकाल सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे मैजिक एडिटर देखने को मिलता है, जो कि बहुत सही लगता है, जिसके अंदर आप बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। ऑब्वियसली यहाँ पे मैजिक इरेजर जैसे फीचर है जो उसके अंदर आप ऑब्जेक्ट्स वगैरह को तो इरेज कर ही सकते हैं, लेकिन अगर मैं बोलूं अगर पूरे के पूरे ऑब्जेक्ट को ही चेंज करना है तो वो भी पॉसिबल है। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक फ्लावर की फोटो ली और उसको सिलेक्ट करके बोल दिया कि इसको रोज बनाओ, तो इसने एआई का यूज करके उसको रोज पे यहाँ पे बना दिया। इसके साथ ही ट्रांसक्रिप्शन के टूल्स आपको देखने को मिलते हैं और यहाँ पे आपको मैजिक एडिटर के अंदर ऑटो फ्रेम मैनेजर भी देखने को मिलता है। यानी कि अगर आपने किसी को भी फोन दिया और उसने ढंग से फोटोग्राफ नहीं लिया और उसकी फ्रेमिंग यहाँ पे सिलेक्ट करनी है तो जो मैजिक एडिटर रहेगा वो इसकी फ्रेमिंग वगैरह भी सिलेक्ट कर देगा। ये भी एक इंटरेस्टिंग फीचर उन्होंने यहाँ पर डाला। इसके साथ ही Gemini का एआई असिस्टेंट डाला और Gemini 2.0 फ्लैश का सपोर्ट है। इवन यहाँ पे मैंने Gemini 2.5 भी सिलेक्ट किया और बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। बेसिकली इसके अंदर जो काफी सारे जो टास्क होते हैं वो एआई के होते हैं और ये सर्वर साइड पे यहाँ पे रन होता है और इसके अंदर Gemini बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। और जो लेटेस्ट Gemini 2.5 प्रो है वो तो यहाँ पे आपकी चैट जीपीटी और जो यहाँ पे मेटा की लामा एआई आती है ना उनसे भी आगे निकल रहा है। तो ये एक काफी अच्छी चीज है। इसके साथ ही यहाँ पर आपको Gemini लाइव का भी सपोर्ट है, जिसके अंदर आपको है ना जो पावर बटन होता है ना उसको थोड़ा लॉन्ग प्रेस करके रखना है, Gemini लाइव स्टार्ट हो जाएगी और उसके बाद इससे आप कॉन्वर्सेशन कर सकते हो और कॉन्वर्सेशन लिटरली काफी अच्छे तरीके से काम करती है। हालांकि एक दो चीजें जो अभी इतने एडवांस तरीके से काम नहीं कर रही थी, लेकिन फिर भी जो Gemini लाइव है वो लिटरली यहाँ पर सॉफ्टवेयर के अंदर काफी अच्छे तरीके से इंटीग्रेट है, जो फोन के साथ आपकी इंफॉर्मेशन को भी एनालाइज करेगा प्लस इंटरनेट से भी इंफॉर्मेशन वगैरह फैच कर सकता है। और इसके लिए ना आपको कोई बार बार बटन वगैरह दबाने की जरूरत नहीं है, आपको बस बात करनी है उसके साथ जैसे आप नॉर्मली करते हैं। तो इस तरीके से Gemini लाइव यहाँ पे काम करता है। इसके साथ ही यहाँ पर आप एआई वगैरह का यूज करके Images वगैरह बना सकते हैं। और Gemini के फीचर देखें तो डीप सर्च काफी अच्छा फीचर, अगर आपको किसी टॉपिक के अंदर आपको डीप रिसर्च करनी है तो। इसके साथ ही अगर आपको अगर image generation करनी है तो वो चीज भी पॉसिबल है। और तो यहाँ पे जेम्स नाम का काफी अच्छा फीचर है, जिसके अंदर आप इसे सर्टेन टास्क करवा सकते हैं, जैसे आप पढ़ाई कर रहे हैं उसके लिए बेस्ट पॉसिबल टास्क क्या होंगे। ऐसे कई सारी चीजें इसके अंदर इंप्लीमेंट की गई हैं, जिसके साथ आप इसके साथ काफी सारे ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं जो आपके लिए काफी ज्यादा सूटेबल हो और आपके हिसाब से कस्टमाइज्ड आंसर्स आपको यहाँ पर निकाल कर दे सकता है। और हाँ, यहाँ पर पिक्सल स्टूडियो ऐप दे रखी है जो हाइब्रिड मॉडल पे काम करती है, यानी कि फोन के अंदर कुछ इंफॉर्मेशन रहेगी उसका यूज करके एआई बनाएगा, प्लस इंटरनेट से भी कुछ इंफॉर्मेशन लेगा और उसका यूज करके आपको एआई इमेज जनरेट यहाँ पे करके देगा। तो पिक्सल स्टूडियो ऐप भी है यहाँ पे, जिसको अगर आप अपडेट करेंगे यहाँ पे Google प्ले स्टोर से तो उसका भी यूज यहाँ पे काफी अच्छे तरीके से कर सकते हैं image generation में। ओवरऑल बात करें काफी इंटरेस्टिंग और काफी सारे फीचर के साथ आता है। और यहाँ पर देखा जाए तो कॉलिंग के लिए भी काफी इंटरेस्टिंग फीचर है, जैसे कॉल असिस्ट एक फीचर है, होल्ड फॉर मी है, अगर आप क्लियर कॉलिंग इसका one of the best feature लगा, अगर आप किसी से बात कर रहे हो बैकग्राउंड की जो नॉइस है वो बहुत तेजी से कम कर सकता है। इसके साथ ही वेट टाइम्स, ऑडियो इमोजीज कैसे फीचर उन्होंने डाले हैं। और जैसे कि हमें पता है कि आज के समय में सबसे पॉपुलर जो AI फीचर है वो Circle to Search है, वो भी यहाँ पर देखने को मिलता है। इसके साथ ही ओवरऑल बात करें तो यहाँ पे सेवन ईयर के एंड्रॉइड अपडेट प्रॉमिस किए गए हैं और हाँ एंड्रॉइड 15 के साथ आ रहा है तो एंड्रॉइड 22 का भी अपडेट यहाँ पर ले सकता है। और कई सारे जो फीचर्स होंगे वो एआई के अंदर भी काफी बढ़ेंगे और फोन के अंदर काफी सारी चीजें अपडेट से भी यहाँ पर आएंगी। इसके साथ ही बात करें तो नॉर्मली यूज करते समय जो फ्रेम जो रहती है मेरे को हल्की सी गर्म लगी, हालांकि पीछे पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक बैक है, ऐसी कोई गर्मी यहाँ पर महसूस नहीं हुई थी। इसके साथ कैमरा वगैरह की क्वालिटी काफी ज्यादा सही है और जिन लोगों को स्टॉक एंड्रॉइड क्लीन एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस चाहिए उन लोगों को अच्छा है और जो लोग पिक्सल के फैंस हैं उनको ये जो प्रोडक्ट है वो काफी ज्यादा यहाँ पे पसंद आएगा। कैमरास के साथ साथ देखा तो कॉम्पैक्ट टाइनी फोन अगर किसको चाहिए जिसके अंदर एक अच्छी और बड़ी battery लाइफ का सपोर्ट हो, इस फोन को यहाँ पर देख सकता है। इसके साथ ही ओवरऑल बात करें तो पिक्सल 9 एक, एक इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है, इंटरेस्टिंग चीजें यहाँ पर निकल कर आई हैं और मेरे को लगता है कि पिक्सल सही डायरेक्शन मूव कर रहा है और आने वाले समय जब पिक्सल की टेन सीरीज आएगी तब और भी ज्यादा इंप्रूवमेंट्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। प्राइसिंग मेरे को लगता है कि फोर्टी नाइन ट्रिपल नाइन थोड़ी सी यहाँ पे ज्यादा हो गई है, थोड़ी सी और कंट्रोल कर सकते थे, लेकिन Google वाले यहाँ पर इसको थोड़ा सा प्रीमियम में पोजीशन करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके साथ ही अभी जो फोन है ये मेड इन इंडिया नहीं है, ये अभी वियतनाम में बना है, लेकिन धीरे धीरे इसका भी जो प्रोडक्शन होगा वो इंडिया में यहाँ पर आ जाएगा। हो सकता है तब जो एक प्राइस ड्रॉप होता है वो यहाँ पर हम देखें। तो देखा है तो ओवरऑल ये होती है कहानी Google के Pixel 9a की। वीडियो के अंदर इस प्रोडक्ट को टैग कर दिया, अगर आप लेने में इंटरेस्टेड हो, उसको और चेकआउट करना चाहते हो, देखना चाहते हो तो उसको भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके साथ ही एक इंटरेस्टिंग बात है कि फ्लिपकार्ट के साथ साथ ही ऑफलाइन रिटेल और जो मॉडर्न ट्रेड होता है जैसा कि रिलायंस डिजिटल क्रोमा होती है वहां पर भी अवेलेबल होने वाला है। और तो सर्विस सेंटर वाली जो प्रॉब्लम थी वो भी इन्होंने काफी अच्छे तरीके से सॉल्व करी है। और अभी मेट्रो सिटीज के अंदर ही पिक्सल वाले अपने एक्सक्लूसिव सर्विस सेंटर्स भी ओपन कर रहे हैं। यहां तक कि Google पिक्सल 85% पिन कोड्स पे अपनी आफ्टर सेल सर्विस को प्रॉमिस कर रहा है, यानी कि आफ्टर सेल सर्विस इंप्रूव कर रहा है, अपने खुद के स्टोर्स भी ओपन करेगा आने वाले समय में। और इसके ऊपर काफी बड़ा फोकस है Google का कि कैसे Google पिक्सल को आम जनता तक और आसान तरीके से पहुंचाए। तो दोस्तों यार ये होती है कहानी Google के Pixel 9a की। आप लोग को Google का यहाँ पे Pixel 9a कैसा लगता है बात नीचे कमेंट बताइए। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.